Hello everyone, this is Shweta Pandey. Welcome to Step Up Academy. Students, आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने जा रहे हैं class 12 political science का चैप्टर। कौन सा है चैप्टर, आइए जल्दी से देख लेते हैं। थर्ड, Contemporary South Asia। और आज का हमारा टॉपिक है monarchy and democracy in nepal। इससे पहले के सेशंस में हम पाकिस्तान के बारे में पढ़ चुके हैं, बांग्लादेश के बारे में पढ़ चुके हैं। आज हम डिस्कस करेंगे किस तरीके से monarchy रही Nepal में, कैसे Democracy आई, क्या माओइस्ट का रोल रहा, कैसे पार्लियामेंट एस्टेब्लिश की गई, और ये सारे टेन्योर को हम डिस्कस करेंगे। ठीक, थोड़ा सा स्टार्टिंग से हम देखेंगे, अगर हम इंडिया और Nepal को रिलेट करें तो बहुत सारी चीज़ें कल्चरली हम रिलेट कर पाते हैं, क्योंकि स्टार्टिंग में जो Nepal रहा वो भी एक हिंदू किंगडम रहा है। कैसे, आइए स्टार्ट करते हैं हमारे सेशन को और डिस्कस करते हैं टॉपिक को। ठीक, तो सबसे पहले हमें बताया गया है कि Nepal हिंदू किंगडम था पास्ट में, and then a constitutional monarchy in the modern period for many years. मतलब कि पहले, सबसे पहले अगर पास्ट में हम जाएं तो हिंदू किंगडम था, उसके बाद थोड़े टाइम बाद हम देखते हैं यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल monarchy, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन तो था लेकिन किस तरीके से monarchy थी, मतलब किंगशिप रूल यहाँ पर चल रहा था और ये मॉडर्न पीरियड तक काफ़ी टाइम तक चला। ठीक, तो फिर ऐसा क्या हो गया कि ये monarchy को कहीं ना कहीं तक अपोज करने लगे। इस टाइम पर क्या होता था कि जो पॉलिटिकल पार्टीज और जो कॉमन पीपल थे Nepal के, वो क्या चाहते थे कि एक रिस्पॉन्सिव गवर्नमेंट हो, जो सिस्टम हो गवर्नमेंट का वो रिस्पॉन्सिव हो। देखो, इससे एक चीज़ ये समझो कि जो भी गवर्नमेंट है वो वर्क किसके लिए कर रही है, पीपल के लिए ही कर रही है। और पीपल क्या चाहेंगे कि रिस्पॉन्सिव का मतलब ये है कि एक जिम्मेदार सरकार हो, वो काम हमारे लिए अच्छे से करे, हर एक वर्ग को सिस्टमेटिकली करे। तो यहाँ पे ये बताया गया कि इस टाइम पर जो पॉलिटिकल पार्टीज थी और जो कॉमन पीपल थे Nepal के, वो चाहते थे कि Nepal में एक रिस्पॉन्सिव सिस्टम हो गवर्नमेंट का। लेकिन किंग यहाँ पर क्या करता है, जो राजा होते हैं वो आर्मी की हेल्प से पूरा कंट्रोल कर लेते हैं गवर्नमेंट पर, और जो Democracy का एक्सपेंशन की बात चल रही थी Nepal में उसे ये रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं। ठीक, क्लियर हुआ यहाँ तक हमने क्या क्या पढ़ा कि सबसे पहले हिंदू किंगडम था, उसके बाद मॉडर्न पीरियड में काफ़ी टाइम तक हमने क्या देखा, तो यहाँ पर हमने कॉन्स्टिट्यूशनल monarchy देखी। इस टाइम पर पॉलिटिकल पार्टीज और सिटीजन्स क्या चाहते थे कि एक रिस्पॉन्सिव सिस्टम हो गवर्नमेंट का, बट दूसरी जगह किंग ने क्या किया, आर्मी की हेल्प से पूरा कंट्रोल कर लिया गवर्नमेंट पर। और जो Democracy की बात चल रही थी Nepal में कि लोगों का पार्टिसिपेशन होना चाहिए, गवर्नमेंट का जो इलेक्शन हो रहे हैं एक तरीके से, उसमें भी पीपल्स पार्टिसिपेशन होना चाहिए, उसे ये यहाँ पर रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं। ठीक, अब आगे क्या हुआ, तो आगे यहाँ पर ये देखा गया कि एक, अ, 1990 की बात कर रहे हैं हम, यहाँ पर जो राजा थे वो एक डिमांड को एक्सेप्ट कर लेते हैं। और वो डिमांड क्या थी, ये कहते हैं किस बात के लिए, मतलब जो बात चल रही थी कि डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन हो, और पहले कैसा कॉन्स्टिट्यूशन था, तो मोनार्कियल कॉन्स्टिट्यूशन। यहाँ पे इन्होंने बोल दिया कि चलो ठीक है डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन होगा, मतलब कि पीपल के लिए ही काम करेंगे, इलेक्शन भी पीपल ही करवाएंगे, एक तरीके से वोटिंग भी करेंगे, ये सारी चीज़ें ये एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब क्यों एक्सेप्ट करते हैं, राजा को ऐसा क्या हो गया कि राजा ने बोल दिया चलो ठीक है हम Democracy की बात करने लगते हैं या डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन ले आते हैं। तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। यहाँ पर मूवमेंट्स चल रहे थे कुछ इस तरीके से, तो प्रो Democracy मूवमेंट चल रहे थे उस टाइम पे, Democracy को लेकर काफ़ी ज़्यादा जब मूवमेंट हुआ और ये जो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गए मूवमेंट, तो उस टाइम पर जाकर किंग को एक्सेप्ट करना पड़ा कि डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन इस्टेब्लिश किया जाएगा 1990 में। लेकिन ये जो Democracy थी, ये जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट थी, ये बहुत कम टाइम के लिए रही और इनका बहुत ज़्यादा करियर जो रहा पूरे डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन का वो बहुत ज़्यादा ट्रबलफुल रहा। ठीक, नाइन्टीज़ की अगर हम बात करें, जैसे कि ये 1990 की हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे जो माओइस्ट थे Nepal के, ये क्या करते हैं, Nepal में अपने काफ़ी इन्फ्लुएंस कर देते हैं। मतलब अब देखो तीन चीज़ें हो गई, एक जगह कौन है, monarchy, दूसरी जगह हम किसे देख रहे हैं, तो यहाँ पर Democracy के लिए एक बात कर रहे हैं सिटीजन्स, तो डेमोक्रेट्स, और तीसरा अब हमने देखा कि यहाँ पे आ गए कौन, मतलब वेक में माओइस्ट। ये इन्फ्लुएंस करते हैं Nepal में काफ़ी पार्ट को, Nepal के काफ़ी पार्ट में मतलब जो लोग होते हैं इनसे प्रभावित हो जाते हैं। और इनके प्रभावित होने के कारण क्या होता है, ये कहते थे कि आर्म्ड इंसरेक्शन जरूरी है against the monarch and the ruling elite. और इंसरेक्शन का मतलब क्या है, तो एक तरीके से इसे हम कहते हैं रिवॉल्ट। और रिवॉल्ट किसके अगेंस्ट में हम बात कर रहे थे, रिवॉल्ट या विद्रोह इसे कहा जाता है, तो हम ये अगेंस्ट में गवर्नमेंट के, ठीक है। तो यहाँ पे माओइस्ट का कहना था, अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि इनकी आइडियोलॉजी क्या थी, तो ये कह रहे हैं कि आर्म्ड इंसरेक्शन होना चाहिए, आर्म रिवॉल्ट होना चाहिए, किसके अगेंस्ट में, मोनार्क के अगेंस्ट में, या जो रूलिंग एलाइट्स हैं, जो एकदम प्रिविलेज्ड क्लासेस हैं, उनके अगेंस्ट में इंसरेक्शन होना चाहिए। अब इस कंफ्लिक्ट के, के वजह से क्या होता है, ये जो कंफ्लिक्ट होता है इस माओइस्ट गुरिल्लास और आर्म्ड फोर्सेस के बीच में, मतलब कि अब हम बात कर रहे हैं कि एक बार थोड़ा सा अगर शॉर्ट में हम समझें तो माओइस्ट आए, नाइन्टीज की हम बात कर रहे हैं, इन्होंने बात कही किसकी, आर्म इंसरेक्शन की, मतलब कि हम आर्म से ही विद्रोह करेंगे। अब इस वजह से क्या हुआ, ये जो कंफ्लिक्ट थे ये दो लोगों के बीच में हो गए, एक तरफ हो गए माओइस्ट और एक तरफ हो गई किंग की आर्मी। ठीक, तो अभी तक हम क्या देख रहे थे, अभी सिर्फ किसके बीच में कंफ्लिक्ट चल रहे थे, किंग और डेमोक्रेट्स के बीच में। अब तीसरे व्यक्ति जो यहाँ पर आ गए हैं, मतलब एक तरीके से जो तीसरी टीम की हम बात करें तो ये कौन हो गए अब? माओइस्ट। क्लियर हुआ यहाँ तक? कोई डाउट तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए। आगे हम ये देखते हैं कुछ टाइम के लिए ये जो कन्फ्लिक्ट होता है ये ट्रायंगुलर कन्फ्लिक्ट हो जाता है। कैसे ट्रायंगुलर कन्फ्लिक्ट? मतलब अगर हम ऐसे करके ट्रायंगल बनाते हैं तो एक तरफ हम किसे देख रहे हैं? माओइस्ट को। एक तरफ हम किसे देख रहे हैं? डेमोक्रेट्स को। और एक तरफ हम किसको देखते हैं? तो यहाँ पर लास्ट जो हमने देखे वो हमने देखे मोनार्क। क्लियर हुआ? तो इस तरीके से ये ट्रायंगल बन जाता है और इन तीनों के बीच में लड़ाई झगड़े होते रहते हैं। क्या होता है आगे? अब आपको क्या लग रहा है, Democracy सेटअप होगी या फिर माओइस्ट जो कह रहे हैं वो सही है कि आर्म इंसरेक्शन होना चाहिए या फिर किंग का रूल ही होना चाहिए? 2002 में अब क्या करते हैं किंग, जो पार्लियामेंट एस्टेब्लिश की गई थी उसे अबॉलिश कर देते हैं। अब पार्लियामेंट क्या, तो पार्लियामेंट इंडिया का एग्जाम्पल समझ लो, यहाँ पे बहुत ईजी है। जैसे इंडिया में जो पार्लियामेंट है, हमने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा था कि डिसीजन मेकिंग पावर पार्लियामेंट के पास है क्योंकि डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन है। तो यहाँ पे इन्होंने डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया था एक तरीके से। तो पार्लियामेंट में हमारे यहाँ है लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट, ठीक। इसी तरीके से यहाँ पर भी जो भी स्ट्रक्चर रहा होगा, तो जो पार्लियामेंट थी इसे किंग एबॉलिश कर देते हैं, गवर्नमेंट को डिसमिस कर देते हैं और जो लिमिटेड Democracy पार्लियामेंट के बेसिस पर इन्होंने Nepal में दे के रखी हुई थी इसको पूरी तरीके से ये यहाँ पर क्या कर देते हैं, समाप्त कर देते हैं। अब इस वजह से क्या होता है, अप्रैल 2006 में फिर से massive country wide country wide pro democracy protest होने लगते हैं और ये प्रोटेस्ट होने की वजह से ये पहली मेजर विक्ट्री अचीव करते हैं, क्योंकि किंग यहाँ पर एक तरीके से किंग को फोर्स किया जाता है कि आप क्या करें, जो आपने अबॉलिश की हुई थी पार्लियामेंट 2002 में, अब फिर से आप उसको रिटेन करें। तो यहाँ पे ये रिस्टोर करते हैं हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, जो कि 2002 में डिसॉल्व कर दिया गया था। क्लियर हुआ यहाँ तक? तो इस तरीके से Nepal में कन्फ्लिक्ट चलते रहे। लार्जली नॉन वायलेंट मूवमेंट होते हैं, किसके थ्रू? तो ये एसपीए जो है ये एक सेवन पार्टी अलायंस थी यहाँ पर माओइस्ट और सोशल एक्टिविटीज के द्वारा। Nepal का ट्रांजिशन अब यहाँ से Democracy से की तरफ एक तरीके से ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। Nepal ने काफ़ी यूनिक मूवमेंट देखे अपनी हिस्ट्री में, क्योंकि यहाँ पे Nepal भी क्या चाह रहा था इंडिया की तरह कि हमारी भी एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बने और Nepal का एक कॉन्स्टिट्यूशन बन के खड़ा हो जाए, ठीक। तो इस तरीके से ये यूनिक फीचर रहे Nepal के।
कुछ नेपाल के सेक्शंस यहाँ पे नॉमिनल Monarchy है। पूछा जाए क्यों है, तो क्योंकि पास्ट में किंग रहे हैं ना, तो उनका थोड़ा तो वजूद होना ही चाहिए। इस वजह से यहाँ पे ये देखा गया कि कुछ लिंक पास्ट से कनेक्टेड रखने के लिए आज भी नेपाल में कुछ पार्ट्स में Monarchy है, नॉमिनल Monarchy है, मतलब कि सिर्फ नाम के लिए है। अदरवाइज अब जाके नेपाल में क्या सेटअप किया गया, Democracy को सेटअप किया गया। माओइस्ट ग्रुप का क्या हुआ होगा, तो माओइस्ट ग्रुप यहाँ पर एग्रीड हो जाते हैं इस बात से कि ठीक है, हम अपने आर्म्ड स्ट्रगल को अब ख़त्म करते हैं और ये जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी है ये कॉन्स्टिट्यूशन सेटअप करेगी। ये चाहते थे कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ सोशल और इकोनॉमिक रीस्ट्रक्चरिंग हो और ऐसी हो कि हमारे लिए रेडिकल प्रोग्राम्स निकले, माओइस्ट के लिए कुछ वेलफेयर प्रोग्राम्स करें, तो हम इस बात पे एग्रीड हो जाते हैं। तो इस वजह से ये कहते हैं, ऐसे ही नहीं माने थे ये, इसलिए माने थे क्योंकि हमने इनके प्रोग्राम्स की बात रखी नेपाल ने, ठीक है। एसपीए यहाँ पर all the parties in the SPA did not agree with this programme, लेकिन बात यह है कि जो एसपीए है, सेवन पार्टी अलायंस है, वो इस चीज़ को मानने को तैयार नहीं है कि माओइस्ट के लिए हम ऐसे प्रोग्राम्स लेकर आएँ। अब जो माओइस्ट और कुछ अदर पॉलिटिकल ग्रुप्स हैं वो ये चाह रहे थे कि इंडिया के साथ थोड़ा सा कनेक्ट करके हम काम करें, क्योंकि हम देखते हैं इस तरीके से कि इसका फ्यूचर जो है नेपाल का, उसके लिए इंडिया वर्क करे। 2008 में नेपाल डेमोक्रेटिक रिपब्लिक बन चुका है आफ्टर एबॉलिशिंग द Monarchy. तो 2002 में पार्लियामेंट एबॉलिश कर दी गई, 2006 में फिर से हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव सेटअप किया गया। कॉन्स्टिट्यूशन बनाने की बात जो कही गई तो 2008 में डेमोक्रेटिक रिपब्लिक बन गई, क्योंकि पूरी तरीके से Monarchy को एबॉलिश कर दिया गया, ठीक। और अब न्यू कॉन्स्टिट्यूशन कब बना या नहीं बना, तो बिल्कुल बना, नेपाल का कॉन्स्टिट्यूशन संविधान बना 2015 में। क्लियर है? तो ये थी नेपाल की कहानी। आई होप आप सभी को समझ आ गई होगी। अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए। और अगर आज का सेशन आपको अच्छा लगा है तो आप हमारे चैनल Step Up Academy को please like share and subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching.